नमस्कार मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं ज्योतिष जरा हटके, आपके साथ ज्योतिषी भी है जरा हटके। कभी-कभी आत्म प्रशंसा भी अंदर से प्रसन्न कर जाती है। आप लोग तो प्रशंसा करते नहीं हैं, करते तो हमारे हर वीडियो को वायरल क्या बोलते हैं, वायरल करते, अब नहीं करते हैं तो ना सही। कुछ बहुत सारे धमाके अभी फिर जल्दी ही कुछ करने वाला हूं मैं, तो आप लोगों से अनुरोध है कि आप लोग बस जितने हैं जैसे भी हैं, स्नेही हैं और दिल के करीब हैं। नित नई जानकारियां इसी तरह से हम देते रहेंगे आप लोगों से और आप लोगों का प्यार पाते रहेंगे। आज जानकारी दे रहे हैं पीली सरसों और नमक का एक प्रयोग। जीवन के कुछ विशेष समस्याओं को, जिनमें से दो समस्या हम पकड़ रहे हैं। एक कोर्ट कचहरी। कोर्ट कचहरी का मतलब सिर्फ एक पक्ष से ना लीजिएगा कि आप जज और वकील के संपर्क में आए। इसका तात्पर्य है झगड़ा मूल रूप से। मतलब आप अगर व्यक्तिगत जीवन में भी बहुत ज़्यादा झगड़ों से आप जूझते हैं, आए दिन पड़ोस के साथ, क्लास में दोस्त के साथ और कार्य क्षेत्र में कलीग्स के साथ, बॉस के साथ, रास्ता में चलते हुए ड्राइवर के साथ, कंडक्टर के साथ, टीटी के साथ, सह यात्री के साथ, किसी भी रूप में अगर आपके जीवन में झगड़े की एंट्री हो गई है तो आज का कार्यक्रम आपके लिए है। साथ ही साथ उनके लिए भी है जो आपके पहचान वाले हैं लेकिन इन परिस्थितियों से जूझते हैं, तो उनको आप ये कार्यक्रम फॉरवर्ड कर दीजिएगा। इसका लिंक, इसका नीचे एक जगह जो तीन बना होता है बिंदी, उस पर क्लिक करेंगे तो शेयर ऑप्शन आएगा या कॉपी, लिंक कॉपी करके व्हाट्सएप, मैसेंजर कहीं पे भी डालिएगा, भाई किसी का फायदा हो जाए। मेरा लालच, मेरी पहुंच और तक बढ़ जाएगी। आपका लालच आपके किसी स्वजन का कल्याण हो जाएगा। बस हम दोनों का आपसी लालच ऐसे ही बनता रहे। आज ये प्यारी वाली लालच के सहारे ही हम लोग पंद्रह लाख होने जा रहे हैं, बड़ी बात है। आप सभी दर्शकों के लिए बहुत सारी बधाइयाँ। और बाईस हज़ार प्लस पे हमारा ये चैनल ज्योतिष जरा हटके ये भी आ गया है, तो बहुत बड़ी बात है। बहुत जल्दी यहाँ से भी सिल्वर बटन मिल ही जाएगा। सबसे पहले पीली सरसों और नमक के ग्रहीय घटक बता देता हूं, किन ग्रहों का संबंध इन दो तत्वों से, अवयवों से है।
पीली सरसों में मंगल, शनि, बृहस्पति जुड़ जाता है। अभी यहां काली सरसों करते तो बृहस्पति की एंट्री ना होती, होती भी तो दो चार प्रतिशत। पीली सरसों है तो बृहस्पति की एंट्री मोर देन थर्टी परसेंट आ गया। जज का रोल हमारे व्यक्तिगत जीवन के झगड़ों में मेरे शोध, मेरे शोध क्या है, मेरे विचारों के हिसाब से तीस प्रतिशत से ज्यादा नहीं है। ठीक उसी तरह से कि जैसे कोई वकील उनके संज्ञान में बात नहीं लाएगा तो उनसे कोई मतलब ही नहीं है, जज क्या जाने। तो मूल काम तो वकील साहब का है, तब जज तक मामला जाता है, बाद में खैर उनके सामने जाने पर वो सर्वे सर्वा हो जाते हैं। केस के पूरे सिनेरियो में अगर देखा जाए तो जज का रोल मेरी निगाह में तीस प्रतिशत से ज़्यादा नहीं है। पता नहीं आप लोग सहमत होंगे कि नहीं होंगे। तो बृहस्पति का रोल यहां आ जाता है, कोर्ट कचहरी का रोल यहां आ जाता है, जज को यहां पर हम लाए, इसीलिए हमने पीली सरसों का इस्तेमाल करवाया। आपके जीवन में किसी भी तरह आप झगड़े लड़ाई में फंसते हैं और झगड़ा लड़ाई आपके विरुद्ध परिणाम में जाता है, तो पीली सरसों से बेहतरीन कोई ऐसा अवयव नहीं है, कोई ऐसी सामग्री औषधि नहीं है जो आपके इन ग्रहों को बैलेंस कर सके, थोड़ा सा रिलैक्स करा सके। ध्यान दीजिएगा, मैंने ये नहीं कहा कि बदल सके, बदलना नहीं जा सकता, भाग्य नहीं बदलता। हम रिलीफ दिलाएंगे, हम हक में फैसला करवा सकते हैं। ये आपके लिए सोचनीय विषय हो गया। नंबर दो, नमक, साक्षात शनि, थोड़ा बहुत चंद्र, क्योंकि नमक पानी से बनता है और नमक अंततोगत्वा पानी बनता है, घुल जाता है। तो मूल रूप जल है इसका, खारापन है, नमकीन है, शनि है। तामसिक भोजन में आता है, शनि है। अंधकार बढ़ाता है, शनि है। अंधकारित मन ही तम है, अंधकारित मन ही तम है। तम माने अंधकार, मन माने चंद्रमा, शनि का अटैक मानसिक अटैक, लॉजिक। सात चुटकी पीली सरसों ले लीजिएगा, सात चुटकी नमक एक लोहे की कटोरी में रखिएगा, छोटी सी कटोरी लोहे की। आयरन माने लोहा होना अनिवार्य है, लौह खंड, लौह खंड, मराठी में लौह खंड बोलते हैं, वैसे संस्कृत शब्द है ये मूल रूप से लौह खंड। तो एक लोहे की कटोरी में सात चुटकी पीली सरसों और सात चुटकी नमक रख दीजिएगा। ये ये उपाय उनके लिए भी है जिनके जीवन में ऊपरी तंत्र या किए धरे का असर है, उनके लिए भी मजा आ जाएगा। फिर 108 बार उल्टा वामावर्त तंत्र आ गया, तंत्र वाम मार्गी होता है। 108 बार ऐसे, जैसे यहाँ कटोरी है, आगे से शुरू कर रहे हैं हम अपने ठीक आगे से घुमा के यहाँ आए एक, घुमा के फिर यहाँ आए दो, घुमा के फिर यहाँ आए तीन, ऐसे वामावर्त एंटी क्लॉकवाइज 108 बार मिडिल फिंगर दाहिने हाथ की घुमाना है उसी कटोरी में जिसमें सात चुटकी पीली सरसों है, सात चुटकी नमक है, यही किचन वाला नमक, सफ़ेद नमक, काला नमक लेने की जरूरत नहीं है, अपना दिमाग न लगाइएगा, जितना कहूँ उतना समझिए। बस 108 बार हो गया। अब इसे कहीं किसी पेड़ के पास जाके नीचे रखिए और एक टिकिया कपूर की डालकर माचिस से जला दीजिए। थोड़ी देर में कपूर के साथ पीली सरसों और नमक जल जाएगा। इसकी राख को किसी कागज़ में रख करके, इसकी राख को जो कटोरी में जलने के बाद बाहर जलाना है, राख यहाँ रख लीजिए, कटोरी अपना ठंडा होने के बाद घर लाकर रख लेना है। इस राख को आप सिरहाने रखकर गद्दे के नीचे, गद्दा जहाँ सोते हैं सिरहाने, ज़मीन पे सोते हो तो भी, बिस्तर पे सोते हो तो वहीं रहेगा। सोने से पहले इसे आप माथे पे लगा लिया करिएगा, बस खत्म हो जाए फिर कर लीजिए। कब करना है, आज कर लीजिए, कल करिए, कभी भी करिए, दिन ढलने के बाद करना है, एक ही शर्त है, बस आनंद आ जाएगा। किसी भी तरह का झगड़ा हो, किसी भी तरह का धीरे धीरे झगड़े खत्म होने लग जाएंगे, कोर्ट में जीतने लग जाएंगे। लगाते रहिए टीका, क्या दिक्कत है, रोज कर लीजिए, कौन सा दिक्कत है। कहीं बाहर जा रहे हो, यात्रा में जा रहे हो, कागज का पुड़िया उठाया और रख लिया पर्स में, लेदर का पर्स है, डजेंट मैटर, क्या फर्क पड़ता है। शर्त दो सिर्फ, नो पत्थर and no nonveg, completely इन दोनों चीज़ों पर रोक लगाइए। हर उपाय असर करेगा, किसी का आज ही कर देगा, किसी का दस महीने बाद करेगा।
प्रयोग असर करेगा, इसकी गारंटी है, क्योंकि हम कुछ कर रहे हैं, करने का फल मिलेगा। लॉजिक। चलिए, बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। डेट्स आपके सामने हैं, 9 10 11 तारीख नवंबर का कलकत्ता का है, 22 23 तारीख नागपुर का है और 24 25 नवंबर रायपुर। दिसंबर में चंडीगढ़ और इंदौर फाइनल हो चुका है डेट्स, अपॉइंटमेंट ले लीजिएगा। Thank you so much, नमस्कार।